Hello guys, welcome to another vlog. अभी हो गई है सुबह, तो यहाँ मेरे बच्चे अभी अभी जागे हैं, सोकर उठे हैं और मैंने इनको ब्रश करने को लगा दिया है। ये है आज का टिफ़िन नगेट्स जो मैंने रात को ही मैरिनेट करके रख दिया था। I think this is Wednesday, तो क्योंकि ट्यूसडे का जो vlog था इसमें मैंने मैरिनेट किया था ये चिकन को। और ये था उनका टिफ़िन। ये हाफ़ ब्रेड में, मतलब यहाँ Mauritius में तो इसे रोटी कहा जाता है, तो रोटी में मैंने चिकन नगेट्स दिए थे और अलग से भी चिकन नगेट्स दे दिए थे और सैंडोज़ के साथ। और बच्चों को मैंने ड्रॉप कर दिया था स्कूल में। फिर वहाँ से आने के बाद मैंने लिया अपना विटामिन। ये मल्टीविटामिन का टैबलेट होता है जो फिश की तरह होता है। ये मैं वंस इन अ वाइल लेती हूँ। पहले मैं ये रेगुलर लेती थी, बट अभी मेरे पास दूसरा मल्टीविटामिन्स है, बट ये भी मुझे अच्छा लगता है, इसका टेस्ट ऑरेंजी टैंगी फ्लेवर, तो वो मैं कभी-कभी ये वाला भी ले लेती हूँ। अपना ख्याल रखना बहुत ज़रूरी है क्योंकि मुझे बाकी लोगों का ख्याल रखना है। सो या फिर वहाँ से आने के बाद मैंने सोचा कि आंगन बहार दूँ। इतनी हवा चलती है ना तो मतलब, और इतनी धूल मट्टी भी उड़ती रहती है। खैर धूल मट्टी तो ठीक है, पर ये प्लांट्स के लीव्स वगैरह भी है ना घर तक आ जाते हैं और कभी-कभी तो घर में भी आ जाते हैं। इतनी ज़ोर ज़ोर से हवा होती है। तो यही मैंने कहा कि थोड़ा आंगन वगैरह बाहर दूँ। और फिर कुछ प्लांट्स के ना पत्ते भी सूख रहे थे, जो मैंने नए फ्लावर के प्लांट्स लिए थे उनमें फंगस इन्फेक्शन हो गया था। तो ये तो मेरे लिए अभी बहुत कुछ नया है क्योंकि फ्लावर प्लांट्स वगैरह मैं जल्दी लेती नहीं हूँ और ये फ़र्स्ट टाइम था जो मैंने बहुत दिल से परचेज़ किया था और पॉट में ट्रांसफ़र किया था इनको। फिर ये लाइक मेरे बेबी जैसे ही है, तो मुझे इनका भी बहुत ख्याल होता है। मैं सुबह शाम इनको जाके देखती हूँ, फिर कुछ ट्रिम करना होता है तो वो ट्रिम कर देती हूँ। और फ्लावर्स को पानी देना, इनके लिए मैंने मेडिसिन भी ख़रीदा था, तो वंस इन सेवन डेज़ देना होता है, वो भी मैं देती हूँ रेगुलरली इनको। मतलब फर्टिलाइज वाटर जो होता है वेजिटेबल्स वॉश करने के बाद, या जैसे जैसे मतलब जो प्लांट्स के लिए फ्लावर फर्टिलाइज़र के लिए जो भी ज़रूरी होता है, जितना हो सके मैं उतनी कोशिश करती हूँ कि इनका देखभाल कर सकूँ। मेरी जो मदर इन लॉ है वो कहती थी कि प्लांट्स की सेवा करना है ना बहुत डिफ़िकल्ट है, जैसे हमको बच्चों की सेवा करनी होती है ना, बिल्कुल ऐसे ही पेड़ पौधों की भी सेवा करनी होती है। एंड she was really, मतलब एक ट्रूथ था, क्योंकि मुझे सच में बहुत सेवा करनी होती है इनकी, इनके सॉइल को लूज़ करना, जो फ्लावर्स जो लीव्स सूख गए हैं उनको हटाना, और सूखे हुए फ्लावर्स भी मैंने सुना है बहुत दिनों तक उनको झाड़ में नहीं छोड़ना चाहिए, तो ये सब भी देखभाल करते रहना है। पानी तो मैं देती ही हूँ, तो या ये सब भी है। फिर यही सब करते करते समय हो गया लंच का। आज मैं बना रही थी लौकी डाल के दाल। आप देखोगे मेरे घर में मोस्टली हफ्ते में दो से तीन बार लौकी वाली दाल बनती ही है क्योंकि bottle gourd is very good for health, इसमें sixty to eighty percent water होता है। लेकिन मेरे जो बच्चे हैं ना वो मतलब ज़्यादा सब्ज़ियाँ खाना मतलब अवॉइड करते हैं। अगर मैं उनको कोई सब्ज़ी दे दूँ प्लेट में साइड में रख कर तो वो लोग थोड़ा नाटक करते हैं खाने के लिए, तो मुझे ना गुस्सा करना पड़ता है या फिर अपने हाथों से ही खिलाना पड़ता है मोस्ट ऑफ़ द टाइम. तो मैं क्या करती हूँ ना कि दाल में ही कुछ भी जो भी सब्ज़ी अवेलेबल है मेरे पास वो मैं डाल दूँ। और ये जो लौकी वाली दाल है वो सभी को ही पसंद आती है। और ऐसा भी है कि जो बिट्टो है हस्बैंड, माय माय हस्बैंड, उसको है ना इसकी सब्ज़ी अच्छी नहीं लगती है, तो preferably I just put it in my दाल की यूज़ हो जाए। तो मैंने यहाँ दाल बॉईल करने के लिए रख दिया था कुकर में, फिर थोड़ा सा राइस भी रख दिया था दोपहर के लंच के लिए मुझे। और साथ ही मैंने एक स्वीट पटेटो का जो पीस था उसको कट करके रख दिया फॉर स्नैकिंग, अगर मुझे भूख लगी या कॉफ़ी वगैरह के साथ कुछ नहीं होता है खाने के लिए, समटाइम्स आई गेट हंग्री। फिर ये सब अपने पेट पूजा की तैयारी करने के बाद मैं आ गई बर्ड्स को फूड देने के लिए। तो इनका भी एक मतलब लंच <laughs> का तैयारी किया है, ये लोग लंच ले रहे हैं। ये बटेर है, फिर येलो कलर की स्पैरो आ गई है, गौरैया, नाव पीजन भी आ गई है। बहुत सारे मैना भी आ जाते हैं, पर वो बहुत शोर करते हैं। वो बुलाते हैं अपने सारे मतलब फ्रेंड्स को, फैमिलीज़ को, रिलेटिव्स को। जैसे मैं रोटी डालती हूँ तो मैना की काय काय शुरू हो जाती है और वो अपने सारे फ्रेंड्स वगैरह को बुला लेते हैं। पर पीजन और स्पैरोस जो होते हैं और ये बटेर जो होती है, ये अपना चुपचाप से खा के चले जाते हैं। सो, या कभी कभी मुझे बहुत अच्छा लगता है इनको देखने के लिए। कभी कभी क्या, वैसे तो रोज़ ही अच्छा लगता है, मैं रोज़ ही कोशिश करती हूँ कि इनको अपना फूड दे दूँ समय समय पर। तो इनको पता है जैसे मैं बाहर निकल गई हूँ ना तो वो लोग आकर बैठ जाते हैं, इंतज़ार करते कि अभी मम्मा फूड <laughs> डालने वाली है। फिर ये सब होने के बाद मैंने दाल, मेरा दाल जो था वो बॉईल हो गया था, तो मैं इसको छौंकने आ गई। छौंकना भी मतलब मैं बहुत मसाले तो यूज़ नहीं करती हूँ अभी तक, तो आपको पता ही चल गया होगा। जैसे प्याज हो गया, हरी मिर्च हो गई, करी लीफ, टोमाटो। वैसे आजकल क्या रेट चल रहा है आपके यहाँ टोमाटोज़ का? <laughs> बहुत सारे रील बन रहे हैं आईजी पे टोमाटो को लेकर, देख लिया है मैंने मोस्ट ऑफ द. मम्मी भी कह रही थी कि बहुत सारे, बहुत एक्सपेंसिव हो गए हैं टोमाटोज़। सो मेरा दाल ऑलमोस्ट छौंक कर हो गया था। मसाले अच्छे से भुन जाते हैं, जैसे प्याज या टमाटो अच्छे से भुन जाते हैं तो मैं दाल ऐड कर देती हूँ।
और इस तरीके से ये लौकी वाली दाल तैयार हो जाती है मेरे घर में। मेरा ये कंफर्ट फूड है, मतलब कुछ मैं बनाऊँ या नहीं बनाऊँ या कुछ ज़्यादा समझ में नहीं आता है तो मैं दाल चावल ही बना देती हूँ। हफ्ते में दो से तीन दिन तो हम दाल चावल ही खाते हैं। वैसे नॉनवेज नहीं खाते हैं ना, जैसे मंडे को नहीं खाते हैं, फ्राइडे को नहीं खाते हैं, सैटरडे को भी <laughs> नहीं खाते हैं हम, तो बस बाकी दिन ही खा पाते हैं। तो वो एग या चिकन का भी मैं बना देती हूँ। सो या तो आज था दाल का दिन, लौकी वाली दाल तैयार हो गई थी। और बच्चों को वैसे नगेट्स तो दे ही दिया था मैंने, उसमें से कुछ बच भी गए थे, दो तीन बचा के रखा था क्योंकि वो लोग कह रहे थे मुझे कि स्कूल से आके खाना है उनको। तो I said okay ठीक है। सुबह सुबह वो लोग भी कुछ ज़्यादा खा कर नहीं जाते हैं, मैं कोशिश करती हूँ उनको कुछ खिला दूँ, या मैं कितनी बार बोल चुकी हूँ उनको कि पराठे वगैरह ही खा लो, मैं बनाने के लिए तैयार हूँ, बट वो लोग मना ही कर देते हैं। तो कभी कभी बहुत मुश्किल से कहते हैं मुझे पैनकेक वगैरह खाना उनको ब्रेकफास्ट में, अदरवाइज़ नहीं। तो ये था मेरा लंच। ओके गाइस, तो बहुत लोगों का सवाल होता है कि एक housewife घर पे बैठ के करती क्या है। Very often even my husband ask me, तुम घर पे बैठती हो क्या करती हो ऐसे करके। सो मे बी इन फ्यूचर अगर वो देखेगा ये सब वीडियो तो he will know what I do. तो बर्तन वगैरह रमासने के बाद फिर, अ।
खुद पर भी थोड़ा सा ध्यान दिया। मैंने मतलब काफ़ी टाइम से योगा नहीं किया था, एक्सरसाइज या वॉकिंग तो मैं हमेशा ही करती हूँ। लाइक मैं always I always tell you guys कि मेरा वॉकिंग स्टेप्स एवरी नाइट मैं आईजी पे पोस्ट करती हूँ कितने स्टेप्स किए हैं। तो या once in a while I practice yoga घर में। अब ये सब करने का है ना कोई मतलब पर्टिकुलर टाइम तो नहीं होता है। housewife और मॉम्स के लिए क्या पर्टिकुलर टाइम, जो भी टाइम मिले बस उसी में मैं कोशिश करती हूँ कि ये सब कर लूँ थोड़ा सा, बिकॉज़ आज की डेट में flexibility, body movement is very very helpful और मस्ट। तो या थोड़ा सा योगा प्रैक्टिस या एक्सरसाइज ये सब करना ज़रूरी होता है। No need of fancy clothing, no need of fancy yoga mats. मेरे पास देखिए ये टॉवेल जो है घर का, यही मैं यूज़ कर रही हूँ। अगर आपने अभी तक शुरू नहीं किया है तो please get up and get started. इसका कोई टाइम नहीं आने वाला है, जो भी टाइम मिले बस उसी में शुरू हो जाइए। फिर इसके बाद मैंने कपड़े वगैरह भी रमास दिए, कपड़े फोल्ड कर दिए, इनको पहुंचा दिया अपनी अपनी जगह। और इनफैक्ट यहाँ पर मेरे हस्बैंड के कपड़े भी मैंने प्रेस करके रख दिए थे। तो और उसके बाद मैंने फिर बच्चों के लिए स्नैक का भी इंतज़ाम कर लिया था कि मतलब वो लोग क्या खाएंगे स्कूल से आकर। वो लोग खाना नहीं खाते हैं क्योंकि इट्स ऑलरेडी फोर ओ क्लॉक जब तक वो घर पहुंचते हैं, और सिक्स ओ क्लॉक को तो हम डिनर लेते ही हैं दो घंटे बाद, तो फिर वो क्या मतलब ऐसे खाएं। तो मैंने उनके लिए वर्मिसेली तैयार कर दिया था, सेवइयाँ जैसे कहते हैं। तो उसमें भी है ना मेरे बच्चे ड्राई फ्रूट्स ऐसे खाते नहीं है होल, तो मैंने ना उनको ग्राइंड करके पाउडर बना के रखा है फ्रीज़र में, और मैं वही ऐड कर देती हूँ जब भी वो लोग मुझसे आ, मतलब सेवैया या फिर सूजी का हलवा ये सब डिमांड करते हैं ना, तो मैं वही ऐड कर देती हूँ। तो ये भी एक टिप है, अगर आपके बच्चे ड्राई फ्रूट्स नहीं खाते हैं मेरे बच्चों की तरह तो उसका आप पाउडर बनाकर यूज़ कर सकते हैं। यही है जो छोटी छोटी चीज़ें हैं लाइफ को स्मूथ बनाने के लिए ज़रूरी होती है। अब हर मम्मी यही सोचती है कि अब उसका बच्चा ये नहीं खा रहा है तो उसको ये किस तरीके से खिलाया जाए। तो या आई जस्ट समटाइम्स मेरे बच्चे भी बहुत नखरे करते हैं ये वो खाने में, तो I just try to think other way कि अगर मैं इसको ऐसे नहीं खिला सकती हूँ तो उसको पाउडर बना के डाल दूँ, उसको पता ही नहीं चलेगा।
से आ गए। तो हाय,
हाय।
बैटरी ख़त्म हो गई।
कोई बचा लो, मैं गिरने वाला हूँ।
हम्म, चलो उठो, चलो खाने को दूँ। अरे उठो, चलो कपड़ा चेंज करो।
नो।
साढ़े चार।
The white white is milk.
Office.
Milk? I like milk. आज ना मुझे वो वी वाला मिला है।
क्या अभी वाला?
टू बड़ा कैपिटल वी यानी कि फाइव, एक्स यानी कि टेन। We हाँ वो नया वाला मिला है।
मल्टीप्लिकेशन। पहले कपड़ा चेंज करो मैडम। ओ बारिश शुरू हो गई। देखिए गाइस जैसे बारिश शुरू हो गई है, बच्चे घर पर आ गए वैसे ही। आने के बाद वेट नहीं कर सकते, कपड़े चेंज भी नहीं किए, पहले खाने लग गए। ऐसे यशु नो, जाओ पहले करो, हाथ पैर धो, हाथ पैर क्या धो, तुमको नहाना है। गाइस तो दिस इज मॉम लाइफ। इनको मैंने फिर से खाने के लिए दे दिया था, हल्का फुल्का बाफ करवा कर। एंड आई होप आज का vlog आपको अच्छा लगा होगा। बच्चों को स्कूल छोड़कर, अ, छोड़ने के बाद और उनके आने तक मैं क्या-क्या करती हूँ। पसंद आया है आज का vlog तो प्लीज़ लाइक, subscribe और शेयर करिए और कमेंट भी कर सकते हैं। और यहाँ मैं दही जमा रही हूँ, मेरा दही ख़त्म हो गया है तो मिल्क पाउडर, वाटर और उसके बाद थोड़ा सा कर्ड ऐड कर दूँगी। एंड नेक्स्ट मॉर्निंग या आफ्टरनून तक मेरा दही हो जाएगा तैयार। मैं मिलती हूँ आपसे अपने अगले vlog में। Tata, bye bye.
I always give away too much. Mm. It's like I've got no sense of touch. I'm always pouring out my heart. No little by little here. I'm always pushing things too far. Two, five, six, ten drinks at the bar. No boundaries, I get too close. No little by little here. 'Cause I give my all.